चतिसगर सामान अध्यान के करम में आज इस वीडियो में हम देखेंगे चतिसगर के मुहावरों के बारे में तो चतिसगर में जो प्रच्रिक मुहावरे हैं हम उनको देखेंगे और उनका अर्थ जानने का प्रयास करेंगे तो चलिए शुरू करते हैं इसी क्रम में सबसे पहला जो मुहावरा है 36 गड़ी मुहावरा वो है दात निपोरना तो दात निपोरने का अर्थ होता है लगजित होना उसके बाद दिखिए चाउर चीचना चाउर चीचने का मतलब होता है जादू करना एक लांगन एक फरहार मतलब निप्चट गरीब आद में निप्चट गरीब होना आखी पंडराना का मतलब होता है काना होना गोर्षी में आगी होना का मतलब होता है मन में इर्शय होना अचरा मारना का मतलब होता है तोना करना अंगना खड़वा करना मतलब होता है अधिक खुसामत करना अजोरी पाक आना का मतलब होता है अच्छे दिन आना फिर हाथी के पेट में सोहारी मतलब उट के मुह में जीरा तो दातनी पोरना चाउर छीचना आखी पंड़ाना गुर्षी में आगी होना अच्रा मारना जोरी पाक खाना और हाथी के पेट में सोहारी एक लांगन एक फरहर और अंगना खड़वा करना फिर देखें अद्रमा फाटना मतलब वजरपात करना वजरपात होना हाथ मारना मतलब लाब होना अब बढगाम करना मतलब अंगरा बरसना गर्मी कान के कीरा जरना मतलब होता है खरी जराना खरी खोटी सुनाना मूस उखाना रद प्यास लगना उसके बाद कोड़ा जनकना मतलब हलकी फहार होना फुहार होना उखान के भारा बांगना का मतलब होता है हानी पहुचाना जुच्छा हाथ होना मतलब होता है विद्वा होना गरी बांधना मतलब विवाह करना चाती फटना मतलब होता है सहन नहीं होना अइंट अइंट के रहना मतलब होता है मन मसोस कर रहना अंग्ठा चाप मतलब निरक्षर अंडा जस अंडा का सेना मतलब होता है बचा छिपा कर रखना आखी लड़ेरना का मतलब होता है मृत्ति होना मत जाना आशू धारना धारना मतलब रोने का अभिनय करना गाल फुलोना रूठ जाना या गुस्सा होना गुर्री गुर्री देखना मतलब गुस्सा होना गोहार पारना मतलब खूब विलाप करना चंदा कस बरना मतलब बहुत खूब सूरत होना चूंदी हटकना मतलब अपमानित करना टेहरी के माटी खाना मतलब प्रेम होना जिनगी पहाड होना भारी विपत्ती आना जोरी धराना मतलब एकदम भीक मंगा बनाना नरियर बदना मतलब पूरे जीवन के लिए मैत्मी संबंद पैसा गलाना का मतलब होता है खर्च करना पन ही टोरना का मतलब होता है खूब परिश्रम करना पाई पाई जोड़ना मतलब एक एक पैसा जोड़ना पागी ढीला करना मतलब हिम्मत हागना पेट मा दांत होना मतलब कपट का भावन पाट जो होना मतलब परतीक्षा करना बादर छूणा मतलब असंभावकारे करना भाग फूटना मतलब अभागा होना मन फाटना मतलब होता है हताश हताशा आना हताश होना मीट की धरना मतलब चुप रहना और लठर लईया करना मतलब व्यर्थ गूमना लाहो लेना मतलब कुछ पात मचाना हाही चाना मतलब लालच लगे रहना हुरिया देना मतलब ललकारना हीरा का सोना मतलब बहुत सुन्दर होना तो इस प्रकार हमने 36 गर में प्रथलित मुहाऊ रहे हूं और उनके अर्थ को देखा पाशा करता हूँ कि यह वीडियो आपको अच्छी लगी होगी तो इसे लाइक करें अगर चाहते हैं कि यह वीडियो दूसरों तक पहुँचे तो इसे शेयर करें इसी तरह की टॉपिक पर आगर आप वीडियो देखना चाहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें आने वाले वीडियो की नोटिफिकेशन चाहते है तो बेल आइकाउन को प्रेस करें और अगर आप टॉपिक पर डीटेंड वीडियो देखना चाहते हैं तो हमारे चैनल को आप जोइन कर सकते हैं केवल 29 उर्पप्रति माहमें धन्यवाद